Hello everyone, welcome to class bookkeeping and accountancy not for profit कर रहे हैं। इलस्ट्रेशन 12 करना है आज बच्चों। प्रीवियस वीडियो आई बटन में चेक कर लें। हमने इलस्ट्रेशन नंबर 5 से शुरू किया हुआ है, आज 12 कर रहे हैं। प्रैक्टिकल प्रॉब्लम डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ चेक करें, आपको सारे टॉपिक मिल जाएंगे आपके HSC board class 12 के। तो without delay let's start with illustration 12 बच्चों। इलस्ट्रेशन 12 है following the receipt and payment account of chamber of commerce Beed of the year ending 31st March 18 and the same additional information you are required to prepare income and expenditure account for the year ended 31st March 18 and balance sheet as on that date. Adjustment है, receipt and payment है, करंट ईयर 18 है, 17 18 याद रखें। तो यहाँ पे लिखा हुआ फर्स्ट अप्रैल 17 एसेट्स एंड लायबिलिटीज, यानी ये आपको प्रीवियस ईयर का डिटेल दे रहा है। एक दिन कम कर दो फर्स्ट अप्रैल में तो it will be 31 March 17, 16 17, ये आपका प्रीवियस ईयर का डिटेल है, ठीक है। तो और देखो कहीं भी कैपिटल फंड भी नहीं दिया हुआ, इसका मतलब है आपको बैलेंस शीट भी बनानी है प्रीवियस ईयर की, to find out the capital fund as a balancing figure. Balance brought down previous year assets में जाएगा हमारा। यहाँ पे देखो ये फिगर नहीं होगा, 22,250 नहीं है, तो ये आपका एसेट में जाएगा, कैश है हमारा ये। सब्सक्रिप्शन इनकम इसमें लिखा है देखो 8000 इंक्लूडिंग ऑफ प्रीवियस ईयर। तो बच्चों प्रीवियस ईयर में आउटस्टैंडिंग कितना था, 10,000, 10 में से इस साल 8 मिला, यानी स्टिल आउटस्टैंडिंग 2000। तो 2000 जहन में रखना कि करंट ईयर की बैलेंस शीट में आपको 2000 की एंट्री पास करनी है। सेल ऑफ, uh, मशीनरी जिसकी बुक वैल्यू 25 थी, सेलिंग प्राइस भी, सेलिंग प्राइस ये कैश बुक है ये, तो बाहर जो यानी ये कैश का अमाउंट है, यानी पैसा आया, सेलिंग प्राइस है उतना ही पैसा आएगा। तो 25 की चीज है, 20 मिल रहा है, 5000 का लॉस है। तो सेल ऑफ मशीनरी, ये मशीनरी में से इसको आपको माइनस करना है। देखो प्रीवियस ईयर है तो कुछ एंट्रियों के दो इफेक्ट आएंगे, जैसे मशीनरी, इन्वेस्टमेंट, बिल्डिंग फंड, ये आपके फिक्स एसेट और फिक्स लाइबिलिटी है। तो फिक्स एसेट और फिक्स लाइबिलिटी कभी भी चेंज नहीं होते, इनकी एंट्री जो प्रीवियस ईयर में रहेगी वही सेम एंट्री करंट ईयर में भी रहेगी। हाँ, करंट ईयर में कुछ चीज हो गया, जैसा सेल हो गया, तो जब मशीनरी करंट ईयर में 50 लिखेंगे तो उसमें से बुक वैल्यू माइनस करना है, सेलिंग प्राइस नहीं।
आपके कंपनी से 25 का माल निकला, बाहर जाके 20 में बेचो, 10 में बेचो, 2 में बेचो, 30,000 में बेचो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कंपनी से कितने का एसेट निकला? 25, तो आप 50 में से 25 माइनस करोगे। हाँ, 25 का चीज था, 20 मिला, यानी 5,000 का लॉस है, तो लॉस जाएगा आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डेबिट साइड। ठीक है, ध्यान में रखें इसको। डोनेशन, एडमिशन फीस इनकम है हमारे। फिर insurance expense, expense book assets है, कंप्यूटर एसेट्स है, ट्रैवलिंग एक्सपेंस, फर्नीचर एसेट्स है, कैश एट बैंक ये भी एसेट्स है। एडजस्टमेंट में ये तो क्लियर है, ये पहला आपको बैलेंस शीट बनानी है प्रीवियस ईयर की, तो ये एसेट्स है आपका, मशीनरी भी एसेट्स है, building fund liability, investment assets. ठीक है, तो मशीनरी, इन्वेस्टमेंट, बिल्डिंग फंड, इसके दो इफेक्ट है। 10,000 के एक ही इफेक्ट है, प्रीवियस ईयर में जाएगा एसेट साइड, और फिर 10 में से 8 कंपेयर करके 2000 का सेकेंड इफेक्ट जाएगा हमारा करंट ईयर की बैलेंस शीट में एसेट साइड। तो ये सब्सक्रिप्शन को जहन में रखना, ये यहाँ पे 10,000 और 8,000 को। फिर डेप्रिशिएट मशीनरी है, यानी एडजस्टमेंट है, यानी, अ, आपको 50 पे डेप्रिशिएशन निकालना है, नहीं 25 निकल गया, यानी 25 पे डेप्रिशिएशन निकालना है। यानी आप हेडेक मत लो, 50 पे निकालना है, 25 पे निकालना है, क्योंकि डेप्रिशिएशन परसेंटेज में नहीं, फिगर में दिया हुआ है। तो ये चीज़ सिंपल कर दी उसने। हाँ, अगर परसेंटेज में देता तो आप बैलेंस पे निकालते। ठीक है, donation received for building fund, यानी ये जो डोनेशन मिला है पूरा का पूरा बिल्डिंग फंड में जाएगा, यानी लाइबिलिटी में पूरा बोला, यहाँ पे कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, 50%, 20%। Donation received for building fund, यानी जो भी मिला है पूरा का पूरा कहाँ जाएगा आपका लाइबिलिटी में, बिल्डिंग फंड में ऐड करना। तो इसको आपको इनकम साइड में लिखने की जरूरत नहीं है। लिखोगे तो बाय डोनेशन, फिर लिखोगे लेस बिल्डिंग फंड, फिर आउटर कॉलम में तो नील ही आने वाला है, तो वो एक स्टेप आप कम कर सकते हो। बोर्ड में इसके लिए कोई वो नहीं है, आपको मार्क्स पूरे मिलेंगे। डायरेक्ट 55 आपको इसके नीचे प्लस करना है। फिर, अ, सब्सक्रिप्शन है करंट ईयर का, यहाँ सब्सक्रिप्शन में टिक मार्क करना ही है आपको, करंट ईयर वाला ऐड करना ही है। तो होप सो आपको ये इंफॉर्मेशन समझ में आ रहेगी। एक चीज़ और है, देखो ये डिफरेंस आपको लिख के रख दे यहाँ पे साइड में कि प्रॉफिट और loss on sale of machinery के लिए वर्किंग नोट बनाए। जैसे कीमत थी 25, कैश मिला 20, यानी 5000 क्या हो गया लॉस, तो आपको 5000 का इफेक्ट पास करना इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डेबिट साइड। तो ये चीज़ को जहन में रखना, 25 का इफेक्ट आएगा, 20 का इफेक्ट नहीं आएगा, डायरेक्टली 5 का इफेक्ट आएगा डेबिट साइड। अब बैलेंस शीट बना लेते हैं प्रीवियस ईयर की।
तो सबसे पहले कैश ले लेंगे, प्रीवियस ईयर लिखा है ना ये, यहाँ का ओपनिंग, प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग, फिर outstanding subscription, assets, machinery assets, building fund, liability, investment assets, और कोई नहीं है प्रीवियस ईयर, बंद करो इसको सिंपली। साढ़े तीन, तीन साठ, सत्तर, अस्सी, three eighty two, two fifty, उसमें से टू टेन माइनस कर दो, one seventy two, two fifty. ठीक है, तो बैलेंस शीट ये बनाने का मकसद कैपिटल फंड, कैपिटल फंड रहता क्वेश्चन में तो इसकी जरूरत ही नहीं बैलेंस शीट की। अभी क्या करेंगे बच्चों, पहले कैपिटल फंड शिफ्ट कर लेते हैं, फिर आगे काम करते हैं। तो कैपिटल फंड डायरेक्टली हमारे बैलेंस शीट में लिख लेते हैं यहाँ पे, और प्रीवियस ईयर का डिटेल भी लिख लेते हैं कि प्रीवियस ईयर की एंट्रियाँ कौन सी कौन सी बताई थी, जैसा मशीनरी बताई थी मैंने वो लिख लो, बिल्डिंग फंड बताया था वो लिख लो, और इन्वेस्टमेंट बताया था वो लिख लो। तो प्रीवियस ईयर का सारे डिटेल जो फिक्स लाइबिलिटी और फिक्स एसेट है वो लिख लिया मैंने। तो अब नॉर्मल सम स्टार्ट करेंगे। तो पहले इंश्योरेंस है, डेबिट में लिखेंगे, प्रिंटिंग डेबिट, बुक एसेट्स है तो बुक एसेट्स में चले जाएगा, टिक मार्क नहीं है बाहर लिखें, कंप्यूटर भी बाहर चले जाएगा। फिर ट्रैवलिंग, ट्रैवलिंग कहाँ जाएगा हमारा डेबिट। फिर फर्नीचर और कैश इन हैंड एसेट्स है हमारा। और फिर सब्सक्रिप्शन आ रहा है, सब्सक्रिप्शन इनकम में जाएगा सेवेंटी टू थाउजेंड पहले ये लिखें। और सेल ऑफ फर्नीचर ये बताया था मैंने आपको, ये सब इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए, पाँच हज़ार लिखना है अपने को यहाँ पे। और फिर इसका इफेक्ट जो पच्चीस हज़ार का इफेक्ट है वो चले जाएगा हमारा मशीन में, माइनस कर देंगे। तो अब बैलेंस कितना है पच्चीस का। डोनेशन भी बताया था मैंने, डायरेक्टली यहाँ लिखना है आपको, प्लस कर दे, अभी ऑलरेडी कोई है नहीं इसके अंदर। Admission fees income, tick mark नहीं है, बाहर लिखेंगे। सो, आपका रिसिप्ट एंड पेमेंट मुकम्मल हुआ बच्चों। एडमिशन फीस के बाद अब एडजस्टमेंट में जाएंगे, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन टेन थाउजेंड। तो ये प्रीवियस ईयर का था बच्चों, मगर करंट ईयर में सेवेंटी टू में आठ हज़ार इंक्लूडिंग है आउटस्टैंडिंग ऑफ प्रीवियस ईयर, ये आठ हज़ार यहाँ माइनस करना अपने को। अब ना ही दस ना ही आठ, क्योंकि इस दस और आठ में से आपको सिर्फ और सिर्फ दो हज़ार की एंट्री पास करनी है, कि प्रीवियस ईयर बाकी था दस, उसमें से आठ मिल गया ना, तो अभी कितना बाकी है जो नेक्स्ट ईयर उम्मीद कर रहे हैं मिलेगा दो हज़ार का। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान देना आपको। फिर अगला एडजस्टमेंट मशीनरी हो गया, बिल्डिंग हो गया, इन्वेस्टमेंट भी लिख दिया हम लोग ने, डिप्रिशिएशन प्रोवाइड करते हैं, माइनस करेंगे डिप्रिशिएशन। परसेंटेज नहीं था, हेडेक नहीं है, परसेंटेज होता तो आपको पच्चीस हज़ार पे ही निकालना पड़ता। So in absence of information of date आपको बैलेंस पे निकालना होता है। एनी how percentage नहीं है तो हेडेक नहीं, फिगर है, डायरेक्टली कर दिया हमने। और ये ढाई हज़ार का सेकेंड इफेक्ट कहाँ जाएगा हमारा, डेबिट साइड।
फिर डोनेशन रिसीव्ड बिल्डिंग फंड, ये तो ऑलरेडी अपन ने लिख दिया यहाँ पे, क्योंकि यहीं पे बता दिया था मैंने आपको। फिर सब्सक्रिप्शन करंट ईयर का बाकी है, तो करंट ईयर आउटस्टैंडिंग 4000, और लास्ट एडजस्टमेंट है यानी अभी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, सो 72 माइनस 8 प्लस 4, तो इट कम्स टू 68,000। और फिर 4000 का सेकेंड इफेक्ट कहाँ जाएगा बच्चों, बैलेंस शीट में एसेट साइड। ऑलरेडी सब्सक्रिप्शन लिखा है, साल लिख लें या प्रीवियस ईयर करंट ईयर लिख लें, तो प्लस करके इसको बाहर कर दें 6000। अब सारे एडजस्टमेंट हो गए, एंट्रियां हो गई, तो अब इसको सिंपली क्लोज करते हैं। क्रेडिट का टोटल छः छः बारह तेरह चौदह सेवेंटी फोर आया क्रेडिट का टोटल। आपका डेबिट का टोटल आया अठारह उन्नीस बीस पच्चीस हज़ार पाँच सौ, और दोनों को माइनस कर दो तो बैलेंस आया 48,500। पहले बड़ा टोटल दोनों side, balance always appear on lower side. Debit lower है, 74 लोअर है या 25, 25 लोअर है, यानी डेबिट साइड लोअर है, तो balance always appear on lower side. Debit में लिख रहे हैं इसलिए सरप्लस आ गया आपका। सरप्लस प्लस यानी किससे प्लस करने बोल रहा है वो, कैपिटल से, तो कैपिटल में प्लस करके बाहर कर देते हैं, तो 22750 आया। अभी और कोई एंट्रियां नहीं रहेंगी, तो अभी आज से सो लाइबिलिटी टोटल कर लेंगे, तो चार लाख एटी फाइव सेवन फिफ्टी आया। सेम वे आपका एसेट का भी टोटल आया four lakh eighty five seven fifty. तो इस तरह से, अ, सम टैली हुआ। तो ये चैप्टर में थोड़ा इधर उधर जंप मारना पड़ता है, तो उस चीज़ को आप ध्यान रखें। तो ये सब में आपको बैलेंस शीट बनानी थी बिकॉज ऑफ दिस कैपिटल। ये कैपिटल मिलेगा तो करंट ईयर में जाएगा, और प्रीवियस ईयर का कुछ भी चीज़ एंट्रियां रहेंगी तो करंट ईयर से कंपेयर करो। जैसे प्रीवियस ईयर में आउटस्टैंडिंग 10,000 बाकी था, उसमें से इस साल 8 मिला, यानी अभी भी 2,000 बाकी है। तो थोड़ा एंट्रियां घूमती हैं इधर से उधर, तो डेट वगैरह अमाउंट वगैरह ध्यान दे उसके ऊपर। जैसे सेल ऑफ मशीनरी आ गया था भाई, 25 का माल बिका, बुक वैल्यू, सेलिंग प्राइस 20 थी, तो हमने कंपेयर करके देखा कि भाई 5,000 का लॉस हो रहा है। फिर प्रीवियस ईयर में से फिक्स्ड लाइबिलिटी, तो कैपिटल फंड और बिल्डिंग फंड दोनों ही फिक्स लाइबिलिटी, तो दोनों एज इट इज लिखना। हाँ, और कोई एडजस्टमेंट है तो इनर कॉलम में, नहीं तो आउटर कॉलम। जैसे फिक्स एसेट था मशीनरी और इन्वेस्टमेंट, तो मशीनरी भी आया 50 और इन्वेस्टमेंट भी आया 3, मगर मशीनरी में एडजस्टमेंट था तो अंदर लिखे, इन्वेस्टमेंट में एडजस्टमेंट नहीं था तो बाहर लिख दिए। तो ये चीज़ें को ध्यान से समझे तो वो सब बहुत इजी है बच्चों, थोड़ा सा कंसंट्रेशन के साथ करें। तो hope so question number 12 clear हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे बच्चों। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.